हलो एवरीवान, वेलकम यू आल इन अमबिशन, यह एपिसोड 6 है हमारी लीगल न्यूज अन अपडेट सिरीज का, आज हम लोग हाल ही में डेली हाई कॉर्ट ने वरजिनिटी टेस्ट को लेकर एक इंपोर्टन जज्जमेंट दिया, उसको डिसकस करेंगे, तो इस केस का टा विरजिनिटी टेस्ट टो बी परफोर्म यह उस हर महिला का, राइट टो लाइफ, यह अर्टिकल 21 के फंदमेंटार को विलेट करता है, not only does such a test interfere with the women's bodily integrity the court said it can also have a long standing psychological impact on the women ना सिर्फ वो उस महिला की bodily integrity को interfere कर रहा है हिंडर कर रहा है साथे साथ उस पे एक बहुत ही you know बहुत लॉग परस्पेक्टिफ साइकोलोजिकल इंपक्ट आल रहा है अब हम बात करें कि वर्जनिटी टेस्ट क्या है so in simple words what I can say is कि यह एक ऐसी प्राक्टिस है यह एक ऐसा प्रॉसेस है जो डेटर्माइन करता है वेदर गर्ल और वोमन इस अ वर्जन और नोट that simply means that whether she has ever engaged in or subjected to sexual intercourse or not इसको डेटर्माइन कर लिए यह टेस्ट करा जाता है इसी से रिलेटर्म है तो फिंगर टेस्ट इसको सुप्रीम कोर्ट ने बां करा था आपको आद को अक्टूबर में जजमेंट आई थी बाइड़ बैंच अवी चंडर्चूद केस का नाम था स्टेट आप जार्कंड वर्स चलेंदर कुमार राय जिसमें सुप्रीम कोर्ट बांड इस तूफिंगर टेस्ट बैसेंग इस शोइंग अपेट्रियार्कल माइंड सेट अच्छली अक्टिव में कांट बी रिप्ट बिसिकली इस केस के लिए डेली हाई कॉर्ट रिट अर तो वर्ट उनको लाइफ इंप्रेजमेंट की सजा सुनाई गई थी अन यह जो सजा सुनाई गई वो वर्जिनिती टेस्ट इस्टेस्ट पी रिलाइड होकर CBI कॉर्ट ने सुनाई थी अर्षदी तो सपॉर्ट इस सिस्टर अभाया वस मुर्डर्ट तो कवर अब थी इस सफी और अदर थी कॉर्ण जच्छमेंट को देते होए दली हाई कॉर्ट वर्ट इस्टर सेफी को लाइफ इंप्रेजमेंट का पानिशमेंट इंपोस किया गया था वो अबी सस्पेंट क को लेकर Justice Swarnh Kanta Sharma ji, जो इस रिट पेटिशन को सुन रही थी, उन्होंने कहा that virginity testing एक बहुत inhuman treatment है, ये एक human dignity को affect कर रहा है, violate कर रहा है, and this cannot be resorted to by the state, state इसको perform नहीं कर सकती है, because this is ultimately violating the right to life that is enshrined under article 21 of Indian constitution, अगर आपको याद होगा, मेनिका गांधी के केस में, कोट ने article 21 के scope को वाइद अप करते हुए, explain किया था, that right to life does not means a mere animal existence, rather it includes a right to life with a human dignity, अब दिगनिफाइड लाइफ सस्टें करोगे, that is provided as a fundamental right in article 21, it also includes right to privacy, right to livelihood, right to health, right to free legal aid, तो बहुत सरे rights, इस article 21 में included होते हैं, इस case में आगे, कोट ने कहा, that, कुछ fundamental rights ऐसे हैं, जो कि, even though, अगर कोई person custody में हैं, उसके बावज़ोत भी, उनके वो rights infringed, या suspend नहीं किये जा सकते हैं, और उसमें से एक right हमारा article 21 है, शी continued in response to the argument that such a test may have different connotations when conducted on a victim of sexual violence, की argument present किये गए थे, कौट के सामने की, इस test का जो मतलब है, जो object है, that is different, अगर हम लोग किसी sexual violence के victim पे कर रहे हैं, तो, या फिर, if we are doing it in a criminal case, on an accused, but court ने कहा that this argument is pointless in regard to such a test, because article 21 वहाँ पे वोलेट हो रहा है उस woman का, अब strangely we say, the court observed that virginity word, कहीं पर भी, इसकी कहीं पर भी scientific or medical definition नहीं दी हुई है, but still it has become a mark of purity of a woman, right, so, इस तरह का कोई भी testing procedure, court ने several judgments में, even honorable top court में, ये upheld हुआ है, that does not have a medical standing, इस तरह के test की कोई भी medical standing नहीं होती है, right, now, before summing up, हमारे कुछ important legal words है, इस news में, वो हम discuss करते हैं, पहला है accused, तो accused को इन दी में आरूपी, अभी युक्त कहा जाता है, कोई भी person जो की arrest किया गया है, या जिसके against charges लगाए गया है, who has been formally charged with a crime, next term है detainee, तो detainee मतलब bandi, तो कोई भी person जिसको temporarily detain किया गया है, bandi बनाया गया है, जब तक उसकी final trials नहीं हो जाते हैं, now, there is a difference between detainee और prisoner, prisoner तो वो वेक्ति जिसको convict कर लिया गया है, and उसको imprison कर लिया गया, as a part of his legal sentence, जब कि bandi या detainee is that person, जिसको temporarily detain किया गया है, जब तक उसके case में final judgment नहीं आता है, third term है unconstitutional, unconstitutional is something which is, you know, opposed to constitutional provisions, which is ultra wires, जो कि court constitution की accordingly allowed नहीं है, fourth term है writ petition, तो writ petition हमारा constitution में अर्टिकल 32 और अर्टिकल 226 इसके प्रविजिन की बात करता है, अगर हम typically बात करें, तो writ petition फाइल की जाती है, जब किसी के fundamental rights violate होते है, इंफरेंज होते है, and then they sought the court for relief upon the same, अर्टिकल 21, last हम लोग जो concept समझ रहे है, अर्टिकल 21 बात करता है, protection of life and personal liberty, it says that, as per the constitutional provision, it says that, no person shall be deprived of his life or personal liberty, except according to the procedure established by law, कोई भी व्यक्ती डिप्राइवड नहीं होगा, यानि किसी भी व्यक्ती का right to life, right to personal liberty, नहीं चीना जाएगा, except अगर कोई procedure established by law है, तो वो that is an exception, so, मैंने आपको भी बताया था, मेनिका गांधी वाले केस में, इस right to life को, और जदा इसके स्कोप को, डिफाइन किया गया था, एक्स्प्रेइन किया गया था, वेर इट वस सेद आट, right to life does not means a mere animal existence, rather it guarantees a right to a dignified life, और इसके अर्टिकल 21 के स्कोप में, काफी सारे और राइट्स इंक्लूड किये गये थे, ये इसकी पूरी लिस्ट है, आप इसको रीड कर लीजिएगा, तो उमीद करते हूं, आप लोगो ये केस का discussion, और ये लिगल वर्ट समझ आगए होंगे, ऐसी और वीडियो को जानने के लिए, समझने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब वैसे कर लिया होगा, पिकस यावचिंग और अगर नहीं किया है, आप मस् से, ये ये शुड़ सब्सक्राइब तो आर चैनल, you'll definitely get a lot of useful content here. So, this was it. I'll be back soon with another such informative videos. Till then everyone, take care of yourself. Have a good day. Bye-bye.